गुड मॉर्निंग स्टूडेंट पिछले वीडियोस में हमने यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी आईआर स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में पढ़ा। अब बच्चों, आपके सिलेबस में ऑर्गेनिक chemistry में अल्कोहल मेंशन है। आपको अल्कोहल के बारे में पढ़ना होगा। इसमें आपको मोनोहाइड्रिक अल्कोहल, डाईहाइड्रिक अल्कोहल और ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल, ये तीनों आपको पढ़ने पड़ेंगे। और ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल में आपको ग्लिसरॉल के बारे में पढ़ना होगा। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं हम कि अल्कोहल होते क्या हैं। अल्कोहल का जनरल फार्मूला होता है आर ओ एच। यहाँ पर बच्चों आर जो है, यहाँ बच्चों आर जो है वो आपका अल्काइल ग्रुप है। तो हम ये कह सकते हैं कि अल्कोहल जो है उनके जो व्युत्पन्न है, या हम कहें हाइड्रोकार्बन का हाइड्रोक्सिक व्युत्पन्न जो है वो हमारा अल्कोहल है। अब अल्किल समूह के अलावा आप ये स्ट्रक्चर देखिए, इसमें जैसे ये ओ एच ग्रुप जुड़ा हुआ है, ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप है और ये किसी भी श्रृंखला के साथ जुड़ा हुआ हो सकता है। ये शाखित श्रृंखला यानी ब्रांच चेन है उसके साथ भी जुड़ा हो सकता है। ये साइक्लिक सिस्टम के साथ भी जुड़ा हो सकता है। ये बेंजीन रिंग के साथ भी जुड़ा हुआ हो सकता है। ये triple bond, double bond, allylic bond, vinylic bond, इन सब के साथ भी जुड़ा हुआ हो सकता है। यानी कि किसी भी कंपाउंड में ओ एच समूह यदि उपस्थित है तो हम उसे कहेंगे कि वो अल्कोहल हैं। अब बच्चों अपन नेक्स्ट पढ़ेंगे इसका क्लासिफिकेशन। अब अल्कोहल के क्लासिफिकेशन में मैंने आप लोगों को कहा था कि हम मोनोहाइड्रिक अल्कोहल के बारे में पढ़ेंगे, डाई हाइड्रिक के पढ़ेंगे, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल के बारे में पढ़ेंगे, पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल के जो आपके सिलेबस में नहीं है मगर क्लासिफिकेशन में नीचे लिखा हुआ है। तो जनरली अल्कोहल को हम क्लासिफिकेशन दो डिफरेंट वे में इसका क्लासिफिकेशन किया गया। फर्स्ट क्लासिफिकेशन किया गया कि उसमें OH group, OH hydroxyl group उसमें कितने प्रेजेंट है। जैसे मोनोहाइड्रिक अल्कोहल में आप देखिए, आपको यहाँ नज़र आ रहा है इथेनो, ये आपका मिथाइल अल्कोहल हो गया, इथाइल अल्कोहल हो गया, ये प्रोपिल अल्कोहल हो गया। इसी तरह से आप यदि डाईहाइड्रिक अल्कोहल की बात करेंगे तो ये हो गया आपका इथिलीन ग्लाइकॉल। इसी तरह ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल हो गया आपका ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल। पॉलीहाइड्रो हाइड्रिक अल्कोहल में आपका सॉर्बिटॉल आता है।
अब सेकंड जो इसका क्लासिफिकेशन दिया गया है बच्चों, वो क्लासिफिकेशन क्या है कि अब जो आपका OH ग्रुप जुड़ा है वो किस कार्बन एटम पे जुड़ा है। बच्चों यहाँ सामने स्ट्रक्चर देखने पे हमें सिंपल सा समझ में आ रहा है कि यदि वन डिग्री कार्बन एटम पे कोई OH ग्रुप जुड़ा है तो हम उसे प्राइमरी अल्कोहल कहेंगे। टू डिग्री पर यदि कोई हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा है तो हम सेकेंडरी अल्कोहल कहेंगे, और तीन डिग्री पर यदि कोई OH समूह जुड़ा हुआ है तो हम उसे टर्शरी अल्कोहल कहते हैं। यानी कि प्राइमरी, सेकेंडरी और tertiary alcohol one degree, two degree और थ्री डिग्री अल्कोहल पे OH ग्रुप के प्रेजेंट होने पर ही हम उनको बोलेंगे। अब सेकंड आता है कि जितने भी हमारे अल्कोहल्स हैं इनका हम नामकरण किस आधार पर करते हैं या नॉमेनक्लेचर क्या है। तो बच्चों इनका यदि हम हाइड्रोक्सिल ग्रुप का यदि नामकरण देखें तो सबसे पहली जो पद्धति आती है वह रूट पद्धति, यानी पुरानी पद्धति के हिसाब से हम उनका नामकरण करते हैं। जैसे कि आपका पहला एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए, मिथाइल अल्कोहल, ये होगा आपका इथाइल अल्कोहल, ये हो गया आपका एन प्रोपाइल अल्कोहल और ये हो गया आपका आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। और यदि एन जनरली हम जहाँ पे भी डिनोट करते हैं तो वो क्या इंडिकेट करता है, indicate the type of branch in alkyl groups, यानी कि अल्काइल ग्रुप में किस तरह की शाखाएं मौजूद हैं ये इस बात को बताता है। अब सेकंड जो आपके आता है वो आती है व्युत्पन्न पद्धति, यानी कि इस पद्धति में सभी अल्कोहलों को अल्कोहल श्रेणी के सरलतम सदस्य, सरलतम सदस्य कौन सा हुआ हमारा C S three O H का व्युत्पन्न माना जाता है, और इसको क्या कहा गया, कॉर्बिनॉल। अब बच्चों यहाँ पर जो नामकरण इसका किया गया, जो उसका नाम रखा गया वो किस तरह से रखा गया, आपको यहाँ देखिए। सबसे पहला ये कॉर्बिनॉल हो गया। अब इसमें क्या हुआ, ये सी एस थ्री ग्रुप हो गया तो हम इसको बोलेंगे मिथाइल कार्बिनॉल। अब इसमें दो, इस वाले में दो सी एस थ्री ग्रुप है तो हम इसको कहेंगे डाई मिथाइल कार्बिनॉल। अब यहाँ पर तीन है तो हम इसको बोलेंगे ट्राई मिथाइल कार्बिनॉल। और यदि बच्चों आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पर तो दो सी एस थ्री थे, लेकिन यदि यहाँ पर एक सी एस थ्री और एक सी टू एच फाइव है ग्रुप जुड़ा हुआ है तो हम क्या कहेंगे पहले इसको इथाइल मिथाइल कार्बिनॉल। अब बच्चों बहुत सारे कंपाउंड है, जगह जगह जितने भी रिसर्च हुई, जितने भी नए नए कंपाउंड अल्कोहल से संबंधित आते गए तो बहुत सारे उनके नाम रखने में दिक्कत आने लग गई, तो इसको और सभी जगह अलग अलग नाम रखे जाने लगे। तो इसको समराइज़ करने के लिए कि कहीं पर भी किसी भी कंपाउंड का नाम हो तो पूरे विश्व में हम एक ही पद्धति है जो प्रचलित है, वो IUPAC है। उसी सिस्टम के आधार पर हम उसका नामकरण करते हैं। बच्चों, ये पद्धति आपने पहले भी पढ़ी है ट्वेल्थ के अंदर और आप इसे पढ़कर आएँ, चूँकि हमारे सिलेबस में मेंशन है। तो अल्कोहल के नामकरण में, और कई बार यहाँ पे इस पर शॉर्ट क्वेश्चंस भी आ जाते हैं कि आपको स्ट्रक्चर दे देंगे और फिर पूछा जाएगा कि आप इसका IUPAC नाम बताइए। तो हमें पता होना चाहिए कि जो अल्कोहल है उनके नामकरण की पद्धति में IUPAC में उनका नामकरण हम किस प्रकार करते हैं। तो बच्चों, इसके पहले नियम के अनुसार आप देखिए कि सबसे पहले हम जो पहला पॉइंट है वो है सबसे लंबी श्रृंखला का चयन करते हैं और उस चयन के बाद ही हम उसका नंबरिंग करेंगे। सेकंड ग्रुप आता है हाइड्रोक्सिल समूह के निकटतम सिरे वाले। अब देखो नंबरिंग करने में भी हमें क्या ध्यान रखना पड़ेगा कि निकटतम सिरे वाले कार्बन परमाणु से श्रृंखला का अंकन करते हैं। और लास्ट पॉइंट हमारा है नाम में पूर्व लग्न में, ठीक है, हम उसको जोड़ देते हैं। जैसे OH है, इसमें हम ऑल OL जोड़ देंगे, इसी के आधार पर हम इसका नामकरण करते हैं। अब बच्चों यहाँ पर आप पहला एग्जाम्पल देखिए, मीथेनॉल, इथेनॉल। अब यहाँ देखिए, अब यहाँ पे हमने सबसे बड़ी श्रृंखला का चयन किया ये। अब नंबरिंग करेंगे हम इसकी वन टू थ्री, यानी टू पोजीशन पे OH समूह, तो हम क्या लिखेंगे टू प्रोपेनॉल, यानी तीन कार्बन है इसलिए प्रोपेन आएगा। अब बच्चों यहाँ पे ये वाला टिपिकल एग्जांपल लेते हैं हम। अब इसमें देखिए, इसमें नंबरिंग करी हुई है, तो आप इसको देखिए वन टू थ्री फोर। अब यहाँ पे टू पोजीशन पे हमारा मिथाइल ग्रुप भी प्रेजेंट है और हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी प्रेजेंट है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे टू मिथाइल टू ब्यूटेनॉल। ऐसे बच्चों बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे और आप इसी तरह से कितनी भी शाखित यदि हमें अल्कोहल का कंपाउंड दिया जाए, ब्रांच अल्कोहल दी जाए, तो IUPAC के आधार पर हम आसानी से उसका नामकरण कर सकते हैं। अब सेकंड आपका आता है मेथड ऑफ प्रिपरेशन, कि हम किस तरह से अल्कोहल को सिंथेसाइज कर सकते हैं। तो बच्चों सबसे पहला है फ्रॉम अल्काइल हैलाइड, हम अल्काइल हैलाइड से किस तरह से अल्कोहल को बनाएंगे। एल्किल हैलाइडों का जलीय क्षारों तथा नमी युक्त सिल्वर ऑक्साइड के साथ जल अपघटन द्वारा हम अल्कोहल का निर्माण कर सकते हैं। द्वितीयक एवं तृतीयक एल्किल हैलाइडों के क्षारीय जल अपघटन से अल्कोहलों, अल्कोहलों के साथ में एल्कीन भी हमें मिलती है और इस विधि का हम ज़्यादा उपयोग नहीं करते हैं। अब वो क्यों नहीं करते हैं इसको अपन देखते हैं। आपने सिंपल रिएक्शन देखी, देखिए यहाँ पे आर एक्स ओ एच के साथ रिएक्शन करके एक्स निकल जाएगा लिविंग ग्रुप के रूप में और आपको यहाँ पर अल्कोहल मिलेगा। अब आर की जगह बच्चों यहाँ पर हमने सी टू एच फाइव ले लिया है। अब यहाँ पर हमने सेकेंडरी लिया है और यहाँ टर्शरी दिखा लिया है। बच्चों देखो यहाँ पर माइनर प्रोडक्ट के रूप में हमें अल्कीन मिल रही है और टर्शरी में हम देख रहे हैं मेजर प्रोडक्ट के रूप में हमें एल्कीन मिल रही है और इसी वजह से इस विधि का उपयोग ज़्यादा नहीं किया जाता। अब नेक्स्ट रिएक्शन अपन देखते हैं फ्रॉम एल्कीन्स। अब एल्कीन से हम किस तरह से अल्कोहल का सिंथेसिस करेंगे? By the action of sulphuric acid, यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड से हम किस तरह से एल्कीन अल्कोहल को बना सकते हैं। जब एल्कीनों को ठंडे सल्फ्यूरिक अम्ल में प्रवाहित करते हैं तो एल्किल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है, एल्किल हाइड्रोजन सल्फेट बनता है। अब इसे जब हम जल व भाप द्वारा जल अपघटित कराते हैं तो हमें अल्कोहल प्राप्त होता है। अब बच्चों इसमें एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अब बनने वाला जो अल्कोहल जो हमारा बना है वो डिपेंड करेगा कि मार्कोनिकॉफ, आपने फर्स्ट ईयर के अंदर मार्कोनिकॉफ और एंटी मार्कोनिकॉफ नियम दोनों पढ़े हैं, आपने उसे ट्वेल्थ में भी पढ़ा है कि जब आपकी अनसिमेट्रिकल एल्कीन की बात आती है तो उसमें किस आधार पर, क्योंकि ये योगात्मक रिएक्शन है, एडिशन रिएक्शन है, तो हमें मार्कोनिकॉफ नियम को ध्यान में रखना पड़ेगा। अब सेकंड आता है आपका हाइड्रोबोरोनीकरण ऑक्सीकरण विधि। अब इसमें बच्चों एल्कीन की रिएक्शन हम बी एच थ्री का होल ट्वाइस से कराते हैं, डाइबोरेन से कराते हैं, तो हमें क्या होता है कि एच एक एक एच रिप्लेस होता जाता है और उसकी जगह हमारा ये ग्रुप जुड़ेगा R C S two C S two, इसे हम एल्काइल बोरेन कहते हैं। बच्चों यहाँ पर देखिए, और जब हम इसका ऑक्सीडेशन कराते हैं एच टू ओ टू से तो हमें अल्कोहल देखने को मिलता है। अब सेकंड आती है हमारी रिएक्शन ऑक्सीमर्क्यूरीकरण विधि। ऑक्सीमर्क्यूरीकरण में क्या होता है कि ऑक्सीमर्क्यूरीकरण अभिक्रिया में जल एवं टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन के माध्यम से जल और ये टेट्राहाइड्रोफ्यूरेन के साथ हम एल्कीन और मर्क्यूरिक एसिड के रिएक्शन करवाते हैं तो हमें एक योगात्मक अभिक्रिया देखने को मिलती है, और जिसकी हम सोडियम बोरोहाइड्रेट्स की उपस्थिति में यदि हम उसका रिडक्शन करवाते हैं या अपचयन करवाते हैं तो हमें अल्कोहल मिलता है। अब बच्चों नेक्स्ट रिएक्शन है फ्रॉम कार्बोनाइल कंपाउंड। अब कार्बोनाइल कंपाउंड से हमें किस तरह से अल्कोहल मिलेंगे, तो बच्चों जनरली सिंपल सा कैटालाइटिकल यदि हम हाइड्रोजनेशन कराएँ या उत्प्रेरकीय हाइड्रोजनीकरण करवाएँ तो हमें अल्कोहल मिलते हैं। यानी कि यदि हम एल्डिहाइड की बात करें तो हमें यहाँ पर क्या सेकेंडरी अल्कोहल मिल रहा है, कीटोन से भी हमें सेकेंडरी अल्कोहल मिल रहा है।
सेकंड आता है हमारी धातु विलायक संयोजन द्वारा अपचयन, या इसको कहते हैं बेटा ये नेम रिएक्शन है, इसको अच्छे से याद करना, बूबो ब्लॉक अपचयन। क्योंकि कई बार आपके जो सिलेबस क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम के अंदर तो उसमें बच्चों नेम रिएक्शंस पूछी जाती हैं, उनमें आपसे ये भी पूछा जाता है कि कई बार सिंथेसिस के अंदर कोई भी दो नाम रिएक्शन को दे दिया जाता है, फिर आपसे पूछा जाता है कि किस तरह से अभिक्रिया संपन्न कराई जाएगी, तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो भी रिएक्शन है वो कौन सी नेम रिएक्शन है। तो सिंपल सा यदि हम एसिटल्डिहाइड का रिडक्शन कराते हैं सोडियम और इथेनॉल की प्रेजेंस में तो हमें अल्कोहल मिलता है, कीटोन से वही सेकेंडरी मिल रहा है हमें। और यदि हम एस्टर लें या एसिड लें तो भी हमें प्राइमरी अल्कोहल ही मिलता है। अब नेक्स्ट आता है आपका संकुल धात्विक हाइड्रो हाइड्राइड द्वारा अपचयन, यानी reduction with complex metal hydride. Complex metal hydride क्या है? जैसे लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड हुआ, सोडियम बोरोहाइड्रेट हुआ। बच्चों ये सारे जो आपके धात्विक हाइड्राइड हैं उनसे यदि हम आपके जो एल्डिहाइड हैं और कीटोन से उनका यदि हम रिडक्शन करवाएंगे तो हमें अल्कोहल मिलता है। ये नीचे रिएक्शन दी हुई है आपकी simple C, C S C C H O है, सोडियम बोरोहाइड्रेट की प्रेजेंस में ये इथेनॉल में प्रेजेंट कन्वर्ट हो रहा है। और यहाँ आपके ब्यूटेनॉन से आपको देखिए यहाँ पे सेकेंडरी अल्कोहल मिल रहा है। इसी तरह लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से भी हमें अल्कोहल मिलते हैं। नेक्स्ट है बच्चों ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से। आपने ये ट्वेल्थ में बहुत डिटेल में ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक को पढ़ा होगा। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक एज अ रिएजेंट हम इसको यूज़ करते हैं और बहुत सारी रिएक्शंस के सिंथेसिस में इसका उपयोग किया जाता है। और एकमात्र ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक ही है जिससे हमें प्राइमरी और सेकेंडरी और टर्शरी तीनों अल्कोहल मिलते हैं। यदि हम ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की फॉर्मेल्डिहाइड से रिएक्शन कराते हैं तो हमें प्राइमरी अल्कोहल, एल्डिहाइड से रिएक्शन कराते हैं तो सेकेंडरी अल्कोहल, और यदि कीटोन से हम रिएक्शन कराते हैं तो हमें टर्शरी अल्कोहल मिलता है। यदि हम एसिड से और उनके डेरिवेटिव से भी प्राइमरी जो हमारे सॉरी जो हमारे जो अल्कोहल्स हैं उनको आराम से बना सकते हैं। अब आप इस सिंपल सी रिएक्शन में देखिए लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की प्रेजेंस में इसमें रिडक्शन किया गया है और आप यहाँ जेड जो है वो ओ एच सी एल यानी कि ओ एच हो गया तो एसिड हो गया, जेड की जगह सी एल हो गया तो एसिटिल क्लोराइड हो गया, एन एच टू जुड़ा तो अमाइड हो गया, ओ आर जुड़ गया तो एस्टर हो गया और ओ सी ओ आर हो गया तो एनहाइड्राइड हो गया। तो इस ग्रुप का यदि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की प्रेजेंस में हम इसका यदि रिडक्शन कराते हैं तो हमें अल्कोहल मिलता है। अब सेकंड आता है हमारा फिफ्थ पॉइंट है प्राइमरी अमीन से। प्राइमरी अमीन की यदि हम नाइट्रस अम्ल की अभिक्रिया से एक जटिल मिश्रण प्राप्त होता है और जिसके द्वारा हमें प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल मिलते हैं। तो बच्चों सिंपल सी रिएक्शन है, एच एन ओ टू से रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें वन प्रोपेनॉल भी मिल रहा है, टू प्रोपेनॉल भी मिल रहा है और वन प्रोपीन भी मिल रहा है। अब ये तीनों प्रोडक्ट क्यों मिल रहे हैं? ये तीनों प्रोडक्ट बच्चों इस वजह से मिल रहे हैं कि जब हम इसकी रिएक्शन करवा रहे हैं N A N A N O two H C L की प्रेजेंस में, एच एन ओ टू तभी बनेगा, तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पर डाई एजोनियम सॉल्ट बनता है। इस डाई एजोनियम सॉल्ट के निकलने से यहाँ से एन ए टू निकल जाएगी और उसके बाद में जो हमें कार्ब कैटायन मिलता है, यहाँ पे देखिए, तो वो वन डिग्री कार्ब कैटायन मिलता है जो कि रीअरेंज होकर टू डिग्री में कन्वर्ट हो जाता है। और हमने पहले भी पढ़ा है कि जो कार्ब कैटायन सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, यदि समय मिलता है रिएक्शन के अंदर तो उसमें रीअरेंजमेंट ज़रूर होगा। और अब आप यहाँ पे देखिए दोनों कार्ब कैटायन में क्या हुआ, OH ग्रुप जुड़ा, अल्कोहल बना। यदि इसमें से हाइड्रोजन निकल जाता है तो हमें अल्कीन मिलता है। इसी तरह से यदि सेकेंडरी कार्ब कैटायन में हम देखें टू डिग्री में तो OH ग्रुप यहाँ जुड़ जाएगा और यदि इसमें से प्रोटॉन निकलता है तो हमें अल्कीन प्राप्त होती है। अब बच्चों बात आती है फर्मेंटेशन विधि। ये बच्चों कमर्शियली यूज़ की जाती है, जो आपके ड्रिंकिंग में अल्कोहल यूज़ किया जाता है या आपकी जो स्प्रिट यूज़ की जाती है मेडिकल फील्ड में, और बहुत सारी जगह हम यूज़ कर रहे हैं। अभी तो अपना कोविड का टाइम चल रहा है और इस समय हमारे बहुत सारे सैनिटाइज़र ऐसे आ रहे हैं जिसमें कि अल्कोहल प्रेजेंट है। तो बच्चों जो कमर्शियली अल्कोहल को जो सिंथेसाइज किया जाता है वो जो विधि है वो है आपकी फर्मेंटेशन विधि। अब इस विधि में क्या होता है, विभिन्न मोनोहाइड्रिक अल्कोहलों जैसे कि एथेनॉल, ब्यूटेनॉल इत्यादि का निर्माण किण्वन विधि द्वारा किया जाता है। चीनी उद्योग में हमें एक शीरा मिलता है जिससे हम एथेनॉल का उपयोग उसको बना सकते हैं और ये हमारे औद्योगिक उत्पादन में ये विधि काम आती है। सबसे पहले क्या करते हैं, जो शीरा होता है उसका हम तनुकरण करते हैं। किससे करेंगे? वो जल से, उसमें जल डाल देते हैं और जो शर्करा का होता है वो टेन परसेंट सॉल्यूशन हमको मिल जाता है। उसके बाद उबाल कर अम्ल मिलाकर उसके पीएच को हम फोर कर देते हैं और अब इस समय इसको क्या कहेंगे, वॉट. अब इसके बाद में यीस्ट को 35 डिग्री पर अपन इसमें डाल देते हैं और टैंकों में, बड़े-बड़े टैंकों में इसको भर के रख देते हैं और वहाँ पर फ्रेगमेंटेशन की प्रक्रिया शुरू होती है और फाइनली हमें अल्कोहल मिलता है। अब बच्चों इसमें यहाँ पर आप ये देखिए कि सुक्रोज है आपकी शर्करा थी, इन्वर्ट करी ग्लूकोज और फ्रक्टोज में। अब ये जो ग्लूकोज बना है इसने जाइमेज एंजाइम ने इसे इथेनॉल में कन्वर्ट किया है। ये तो बात हुई। अब बात करते हैं कि स्टार्च जनरली जो जो होती है, जौ से भी इसका अल्कोहल को बनाया जाता है। जनरली जौ से जो प्राप्त होता है शर्करा उसको अपन माल्ट कहते हैं और इसके अंदर माल्टोस होती है। अब ये जो माल्टोस है, ये माल्टोस क्या करेगी, यीस्ट की प्रेजेंस में इसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगी। पहले तो डायस्टेज एंजाइम इसे माल्टोज बनाएगा, ये माल्टोज बच्चों यीस्ट की प्रेजेंस में ग्लूकोज कन्वर्ट करेगी और पता है जाइमेज जो है इसको अल्कोहल में परिवर्तित कर देता है। अब उपरोक्त विधि से जो हमें एथेनॉल प्राप्त हुआ है उसका हम प्रभाजी आसवन करते हैं और आसवित एथेनॉल को 95 परसेंट अल्कोहल कहते हैं और परिशुद्ध अल्कोहल को 100 परसेंट प्राप्त होती है, जिसमें थोड़ी सी बेंजीन मिलाई जाती है। इस मिश्रण के स्थिर क्वथनी आसवन एजोट्रॉपिक डिस्टिलेशन से तीन फ्रैक्शन मिलते हैं। फर्स्ट फ्रैक्शन में हमें बेंजीन, सेकंड में एथेनॉल और तीसरे में हमें जल का मिश्रण मिलता है, जिसे हम द्वितीय फ्रैक्शन में बेंजीन और एथेनॉल का द्विअंगी मिश्रण होता है, जिसे हम अंतिम जो फ्रैक्शन होता है हमारा उसके अंदर हम परिशुद्ध अल्कोहल एथेनॉल को प्राप्त कर लेते हैं। बच्चों, ये तो हमने बात करी अल्कोहल को हम कैसे सिंथेसाइज कर सकते हैं औद्योगिक रूप से भी, और यदि हम लैब में बनाना चाहें तो भी हम इसको सिंथेसाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट टर्न पर हम इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी और इसकी रासायनिक गुणों के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।